आठबाइबी के ना किराना शोप बनकर तयार है और इसका पूरा एस्टिमेट बताऊंगा वीडियो में लाइट का एस्टिमेट बंखो का सेलिंग का सारे एस्टिमेट मैं आपको इस वीडियो के अंदर पूरा बताने वाला हूँ तो जैसे ये शोप तियार होती है इससे पहले है न हम क्लाइंट के लिए जो तियार करते हैं तो उसके बार में आपको दिखा जाता हूँ जैसे अगर ये देखें तो ये मैंने 3D बनाई है तो इसमें किराना स््टोर लिग दिया है ये शॉप के अंदर की मेज ini ये तीन साइड में रैक है ना तो ये तीन साइड के रैक है इसके अंदर हमने लगाए गासने का चानको और इसके बाद जैसे यह ceiling है तो light है कहा लगनी चाहिए अब आप उपर की side देखो तो हमने light भी लगा के दिखाई यह drawing में इस rack की जो सबसे खास बात है यह adjustable होते हैं आप इसमें शेल निकाल सकते हो ऐसे और वापीस लगा भी सकते हो और इसके height ना increase या decrease कर सकते हो इसके अंदर bracket लगे होते हैं यह bracket होते हैं इसको up and down करके आणा adjust हो जाता है और इसमें दीमक का खत्रा तो होता नहीं क्योंकि यह metal से बना है और powder-coated होते हैं तो junk का खत्रा नहीं होता फिर इसमें और इसको ऐसे ही लगाना भी बहुत असान है इस तरीके से आप रख सकते हो और यह color भी आप अपनी choice का बनवा सकते हो जैसा आप color करवाना चाहते हो इसके अंदर और अब बात करें आगे देखो इस तरीके से हम पूरा structure बना के दिखायते है कि यह यहाँ पर समान इस तरी बीडी का भी लगबग ऐसा ही था तो अब खर्चे की बात करते हैं डारेक्ट खर्चे की बात पर आता है क्योंकि टॉपिक भी वही है वीडियो का तो जो यह रैक का खर्चा आता है यह 55-60,000 रुपय आये है तीनों दिवारों का रैक का और इनमें आगे front stopper दिये गए है जाली वाले ताकि समान नीचे ना गिरे और साइड में भी जालीया दी गई है और ठीक अगर ऊपर देखें तो यह जो लाइट का खर्चा है ना सिरफ 6,000 रुपय आया है अरांड 1,000 रुपीज की लाइट है और बाकी वायरिंग का खर्चा जो अलग आएगा वो तो आए इसके नदर जो पंक्खें हैं पंदरासो पंदरासो रुपय की दो लगे है लगवाग तीन अजार पर घर्चा पंखो का है और अगर आगे इसकी साइड में देखूं यह ग्लास लगा हुआ है तो ग्लास का जो खर्चा आया है लगवाग लगवाग 21,000 रुपय का खर्चा उसका कोई एक्स्टा चार्ज नहीं है स्कीन पर मेरा नंबर दे रहके आप कॉंटेक्ट कीजिए आपको बस शॉप का है न साइज बेजना है तो जैसे इंची डेब होता है उससे आपको लैंटोर ब्रेथ आना शॉप की नापनी है कि मालो जो रहक है आपको बताना होगा क यह कितना एरिया कवर करना है फॉर एक्जामपल माल लीजिए यह 12 फीट यह एप्रोक्स है 12 फीट इसमें बारा फीट तक हम की रैक लगा के दे देंगे जो पीछे की दिवार दोगे उसके साब से रैक बन जाएंगे जो साइट की वहला उसके साब से और सबसे बैस जो बा उसके साइख लिखा रहिए हमने काइसा लगेगा बने के बाद हि अपनी हिसाब से क्फेमाइज करा सकत zone हो जो स्वीच बोड नौन के ठीक पीछे लगने ताकि आप में जब करो तो और यहां की हाइट आसे लगाक है लगभा को दिखाए is 똑ी एप्रोक्स और जो रैक की हाइड हमने दी है वो हमने दी है 6 फीट दी है और साइड में जालिया दी है ताकि समान नीचे ना गिरे और अगर इसको देखे तो बड़ा ही प्यारा व्यू आ रहा है और इसमें सेंटर में जगे नहीं थी इसलिए हमने रैक नहीं लगाए लेकिन जैसा अगर आपको शोप में खुद एंटर करना है तो आप इसमें चोटी साइज के ड्रम रख सकते हो यहाँ पर वीडियो पसंद करो के तो ऐसे वीडियो फिचर में भी आते रहेंगे थैंक यू